घरेलू शेयर बाजार में काफ़ी दिनों बाद हमें एक रिकॉर्ड हाई वाला हफ्ता देखने को मिला है। बाजार लगातार बारह दिनों से ग्रीन में चल रहे थे, लेकिन लास्ट वीक हमें रिकॉर्ड हाइज भी देखने को मिले। ग्लोबल मार्केट्स का मूड भी अच्छा था। Hi, I'm Tulika, this is Market Wrap, जहां हम नजर डालते हैं बाजार के ट्रिगर्स और हफ्ते के आउटलुक पर। इस समय एक अगस्त के बाद निफ्टी पे हमें नया लाइफ टाइम हाई देखने को मिला। इंडेक्स पच्चीस हज़ार दो सौ पचास के ऊपर का लेवल टच कर रहा था। सेंसेक्स में भी हमें रिकॉर्ड हाइज देखने को मिले। सितंबर सीरीज की शुरुआत हुई है और बढ़िया शुरुआत हुई है। एफ I eyes की ओर से खरीदारी होती हुई भी दिखाई दी बाजार में, थोड़े थोड़े गेंस के साथ ही सही, लेकिन बाजार में एक स्ट्रेंथ बना रहा। यू एस मार्केट्स के अच्छे मूड के पीछे एक अच्छे इकोनॉमिक डेटा रहे। अमेरिका की जी डी पी ग्रोथ दूसरी तिमाही में दो पॉइंट आठ परसेंट अनुमान के मुकाबले तीन परसेंट पर रही और बाजार को दमदार कंज्यूमर खर्च से भी सहारा मिला। डाउ भी रिकॉर्ड हाई पर गया था। वैसे मिड वीक पर एनवीडिया के नतीजों और गाइडेंस से बाजार का मूड थोड़ा सा खराब दिखाई दिया। एनवीडिया के नतीजे अनुमान से बेहतर थे, लेकिन गाइडेंस ने ज़रूर डिसअपॉइंट किया। इससे I T index में गिरावट से नैस्डैक और एस एंड पी पाँच सौ पर थोड़ा प्रेशर बनता दिखाई दिया। उधर कमोडिटी बाजार में हमें मिक्स ट्रेडिंग देखने को मिली। कभी मेटल्स तेज गिरावट पे थे तो कभी रिकवरी भी नजर आई। ऑल्दो ग्लोबल मार्केट में गोल्ड ने रिबाउंड किया था और हमें पच्चीस सौ तीस डॉलर के लेवल भी दिखाई दिए। डॉलर इंडेक्स में रिकवरी आई थी और ये एक हफ्ते की ऊंचाई पर एक सौ एक के पार निकला था। क्रूड में सुस्ती दिखाई दी थी और ये फिर उनासी डॉलर के नीचे आ गया। बेस मेटल्स में तेजी थी, लेकिन यहाँ भी थोड़ी सुस्ती आती दिखाई दी। अगले हफ्ते के आउटलुक की बात करें तो एक बड़ा बदलाव होने वाला है एम एस सी आई इंडेक्स पर। फ्राइडे की क्लोजिंग के बाद नए चेंजेस लागू होंगे जो सोमवार यानी दो सितंबर से रिफ्लेक्ट होंगे। ये इंडेक्स साल में चार बार रीबैलेंस होता है, जिसमें कुछ तय क्राइटेरिया के हिसाब से स्टॉक शामिल होते हैं तो कुछ स्टॉक्स बाहर आते हैं। अभी जो बदलाव होंगे उसके तहत R V N L, Voda Idea, Dixon Tech, Oracle, Oil India, Prestige Estates और जाइडस लाइफ इंडेक्स में शामिल हो रहे हैं, तो बंधन बैंक को बाहर किया जा रहा है। इसके अलावा एफ वाई ट्वेंटी फाइव की पहली तिमाही के जी डी पी ग्रोथ डेटा भी बाजार के लिए बड़ा ट्रिगर रहेंगे। अपार्ट फ्रॉम this, नया महीना शुरू हो रहा है तो बाजार की नज़र मैक्रो इकोनॉमिक डेटा जैसे कि जी एस टी कलेक्शन के नंबर और ऑटो सेल्स के नंबर्स पे भी रहेगी। ये था बाजार का पूरा अपडेट। बाकी बिजनेस की तमाम खबरों के लिए देखते रहें zee business.